अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Student Life। आज मैं आपके साथ MKT621 के assignment नंबर 1 का solution शेयर करूंगी। spring 2020 की आपकी ये assignment है और ड्यू डेट इसकी 28 जुलाई 2020 और टोटल मार्क्स 10 है। टॉपिक इसका है मार्केटिंग टूल्स। लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं कि आप इससे कंपोनेंट्स सीखेंगे मार्केटिंग मिक्स के और आप डिफरेंट प्रमोशनल टूल्स देखेंगे कि क्या यूज़ होते हैं मार्केट के स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए। ठीक है, उसके बाद आपके पास केस स्टडी है कि आपने ये केस, केस स्टडी आपके साथ शेयर की गई है, आपने इसको केयरफुली रीड करना है। ये क्या है कि ऑलपर्स मिल्क जो है उनके बारे में है कि उन्होंने अपनी जो प्रोडक्ट है उनको बड़े अच्छे से मार्केट में इंट्रोड्यूस करवाया। जब उन्होंने ऑलपर की जो प्रोडक्ट मिल्क को इंट्रोड्यूस करवाया तो वो उनकी बहुत अच्छी एडवर्टीज़मेंट बहुत ट्रेंडी रही, उनको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला और हर जो एज के एज ग्रुप के लोग थे उन्होंने अच्छा रिस्पॉन्स दिया, इस प्रोडक्ट को बाय किया। और स्पेसिफिकली जो आजकल के जो इश्यूज़ चल रहे हैं उसमें लोग ज़्यादा जो टेट्रा पैक मिल्क है उसको प्रायोरिटी दे रहे हैं। ठीक है, तो ये क्या था कि उनका जो ये प्रोडक्ट था काफ़ी हाई लेवल पे गया, बहुत ज़्यादा सेल हुआ। उसके बाद उनकी बाकी जो प्रोडक्ट थे जैसे पाउडर मिल्क हो गया या क्रीम हो गई तो ये भी अच्छी गई। लेकिन जब उन्होंने ये फ्लेवर्ड मिल्क इंट्रोड्यूस करवाया तो जिसमें उनके दो फ्लेवर हैं जैसे स्ट्रॉबेरी और चॉकलेट फ्लेवर है, तो उन्होंने जब इसको इंट्रोड्यूस करवाया तो ये इतना ज़्यादा हाई लेवल पे नहीं गया या लोगों में इतना पॉपुलर नहीं हो सका। तो यहाँ पे उन्होंने आपको ये बताया है कि जब उन्होंने ये फ्लेवर मिल्क इंट्रोड्यूस करवाया तो इनमें उनको और ज़्यादा प्रोग्रेस और, और ज़्यादा अवेयरनेस की ज़रूरत थी, यानी जो एडवर्टीज़मेंट उन्होंने की उसमें उनको और ज़्यादा बेहतरी की ज़रूरत थी और ज़्यादा इसमें उनको इम्प्रूवमेंट चाहिए थी, अवेयरनेस क्रिएट करना चाहिए थी जो वो नहीं कर सके। तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट क्या आपके साथ शेयर की गई है कि आपने बीइंग द एडवर्टीज़मेंट स्टूडेंट आपने उनको बताना है या उनको सजेस्ट करना है कि वो क्या डिफरेंट प्रमोशनल टूल्स अप्लाई कर सकते हैं या एडॉप्ट कर सकते हैं लोगों में इंस्टेंट अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए और अपने जो ये प्रोडक्ट है फ्लेवर्ड मिल्क इसको दोबारा से इंट्रोड्यूस अच्छे तरीके से करवाने के लिए। ठीक है, तो उसके बाद मार्किंग स्कीम आपके साथ शेयर की गई है कि टोटल मार्क्स आपके assignment के 10 हैं और आपको अच्छा रेलिवेंट मटेरियल इसमें इंक्लूड करना है, इरेलीवेंट मटेरियल आपको इंक्लूड नहीं करना, अवॉइड करना है उस चीज़ से। तो अब आपके साथ मैं solution शेयर करती हूँ, उम्मीद है आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया होगा। तो आप प्लीज़ channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी किया करें। और assignment के हवाले से मैंने आपको लॉट्स ऑफ टाइम ये कहा है कि assignment आपके साथ एक गाइडलाइन होती है, एक आपको हेल्प करनी होती है हमारी तरफ से। तो आपको ख़ुद भी अपने क्वेश्चन को अच्छी तरह समझना चाहिए, अपने क्वेश्चन पे गौर करना चाहिए। अगर आप एज it is उठा के डाटा सबमिट करवा रहे हैं, आपको मार्क्स नहीं मिले, एक तो कॉपी पेस्ट का इशू आ जाता है और दूसरा ये कि मिस्टेक्स भी हो सकती हैं और हो सकता है कि कुछ solution में और ज़्यादा इंक्रीमेंट की ज़रूरत हो या और ज़्यादा उसमें आपको कुछ ऐड करना हो तो आप प्लीज़ वो ज़रूर चेक कर लिया करें। फिर इसी पे बिल्कुल रिलाई ना किया करें कि आपको जो solution जहाँ पे भी मिल रहा है आप उसको एज it is उठा के सबमिट करवा रहे हैं, तो ऐसा ना किया करें। अगर आपको कैलकुलेशन मिल रही है तो उसको ज़रूर चेक किया करें। अगर आपके माइंड में खुद से आ रहा है कि नहीं इसका ये फॉर्मूला नहीं ठीक है, ये ठीक है, तो आप ज़रूर उसको अप्लाई किया करें, ज़रूर चेक किया करें। और आपके साथ एक आइडिया, एक हेल्प शेयर करनी होती है तो प्लीज़ उस पर आप ज़रूर फोकस किया करें। तो आप इसी पे ना रहा करें, अपनी भी अटेंशन ज़रूर इस पे पे किया करें, ठीक है। आप solution मैं आपको बताती हूँ, आपने एडवर्टीजमेंट टूल बताने हैं कि वो कैसे अपने प्रोडक्ट को बेहतर कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करवा सकते हैं, ठीक है, उसको प्रमोट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले क्या है कि वो मीडिया पे जो भी प्रोडक्ट अपनी सेल करवाना चाह रहे हैं उसकी एडवर्टीज़मेंट अच्छी से करें, उसका आइडिया अच्छा सा लेके आएँ। उसके बाद क्या है, सेल प्रमोशन है। सबसे पहले इसमें क्या है कि आपकी सेल प्रमोशन अच्छी होनी चाहिए, एक इफेक्टिव टूल है शॉर्ट टर्म सेल्स के लिए। तो इसमें आपको क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स मिल सकते हैं, आप अटेंशन आप ग्रैब करवा सकते हैं, ठीक है, न्यू कस्टमर्स की, और अगर एग्जिस्टिंग कस्टमर कोई हैं आपके तो आप उनको दोबारा से अपनी तरफ अपील करवा सकते हैं, अपनी तरफ अट्रैक्ट करवा सकते हैं, कंजम्पशन जो आपकी प्रोडक्ट है उसको इंक्रीज़ करवा सकते हैं। उसके बाद क्या है, पब्लिक रिलेशंस आपके अच्छे होंगे तो आपकी जो मार्केटिंग है वो अच्छी होगी, आपकी मार्केटिंग अच्छी होगी, आप अपने प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं, ठीक है। पब्लिसिटी अच्छी हो सकती है। इस पब्लिक रिलेशन का मेजर फैक्टर ये होता है कि आप अपनी जो प्रोडक्ट है उसको एक सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है, उसको आप सपोर्टिव लेवल पे ला सकते हैं। आप अपनी जो भी पब्लिकली रिलेशनशिप्स हैं आप वहाँ पे अपनी मार्केट को, अपनी प्रोडक्ट को मार्केटिंग करके इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। उसके बाद डायरेक्ट मार्केटिंग क्या होती है, आप कंज्यूमर के साथ जब अपना एक रिलेशनशिप बिल्डअप करते हैं उसको आप डायरेक्ट रिलेशन मार्केटिंग कहते हैं, ठीक है, कि इसमें आप अपना मैसेज और सर्विसेज डायरेक्ट डिलीवर करते हैं। आप क्या करते हैं, आप किसी भी एरिया में अपनी मार्केटिंग को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, अपनी सर्विस को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, अपने प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस करवाते हैं, वहाँ पे अपना कोई स्टॉल लगा के या इस तरह करके आप लोगों के साथ डायरेक्ट कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, अपडेट द अपीयरेंस। आप क्या करते हैं, अगर आप एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को दोबारा से अपडेट करवाना है तो आप उसको अच्छी लुक के साथ दोबारा लेकर आएँ, अच्छे आइडिया के साथ दोबारा लेकर आएँ, उसको विजिबली प्रमोट करें कि वो जो देखने में है अपील करे लोगों को और कोई अच्छा सा मैसेज भी उसके साथ रिलेट करें, ठीक है। कि यानी वो जो आप ये ऑलपर्स वाले हैं, हम इनको क्या एडवाइस कर सकते हैं कि ये अपनी जो प्रोडक्ट है उसको, उसकी अपीयरेंस को अपडेट करें, यानी उसको अच्छे तरीके से दोबारा मार्केट में इंट्रोड्यूस करवाएं, उसकी पैकिंग चेंज करें, उसको एक अच्छे आइडिया के साथ लेकर आए, उसकी लुक चेंज करें, ठीक है। उसके बाद क्या है, रीथिंक द पैकेजिंग, ठीक है। ये वही आइडिया आ गया कि अगर आप अपनी प्रोडक्ट की पहली पैकेजिंग से सेटिस्फाइड नहीं है या उस पर आपको अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा तो आप लुक को, उसकी लुक को दोबारा चेंज करें, उसकी प्राइस को अच्छा करें, ठीक है। अगर प्राइस को इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है इंक्रीज़ करें, अगर प्राइस को डिक्रीज़ करने की ज़रूरत है तो डिक्रीज़ करें, फार्मूला इम्प्रूव करें और अच्छा सा उस पर ज़्यादा पहले से चेंज लेकर उसको दोबारा से रिफ्रेश करवा के मार्केट में लाएं। उसके बाद क्या, product is attractive and easy to use, कि आपके प्रोडक्ट अट्रैक्टिव हो और ईजी टू यूज़ हो, लोगों को ईजीली उसको यूज़ करना आ जाए, यानी मतलब जब वो बॉक्स है उसको यूज़ करने में उनको आसानी हो, मतलब उनको फैसिलिटेट करें कि वो इजीली अवेल करके उसको यूज़ कर सकें, ठीक है। उसको रिफ्रेशिंग गुड लुकिंग दिखाएं ताकि उसकी सेल कस्टमर को सेटिस्फाई कर सके। उसके बाद क्या है, eliminate confusion about which product doesn't work for whom. आप ये कन्फ्यूजन दूर करें कि ये प्रोडक्ट जो भी आप प्रोडक्ट मार्केट में ला रहे हैं उसकी ये कन्फ्यूजन अच्छे से दूर होनी चाहिए कि ये किस लिए यूज़ हो रही है, इसके यूज़ करने का मकसद क्या है। जैसे ये फ्लेवर्ड मिल्क ला रहे हैं तो वो उसमें कोई भी उसको यूज़ करने में उनको कन्फ्यूजन ना हो कि किस एज के लोग यूज़ कर सकते हैं या किस, अगर इसको यूज़ करेंगे तो हमें कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होगा या इसमें क्या इंग्रेडिएंट यूज़ किए जा रहे हैं। तो ये जो है अच्छी सी उसकी जो लुक है और जो उसको यूज़ करने का मेथड है या उसमें जो जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनको अपीलिंग वे में दिखाना चाहिए। उसके बाद क्या, मार्केट अजम्पशंस। मार्केट अजम्पशंस में के मार्केट अजम्पशंस में क्या है कि आप खुद से अज्यूम करें कि आपने उनके साथ कस्टमर के साथ लॉयल रहना है, यानी आपने उनको अच्छे तरीके से गाइड करना है। आपकी सबसे पहली प्रेफरेंस क्या होनी चाहिए कि आप अपने कस्टमर को सेटिस्फाई कर सकें। अगर आपके साथ कोई कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट है तो आप कैसे उसको ओवरकम कर सकते हैं, ठीक है। आप अच्छा फीडबैक लेकर आए, लोगों के सामने फीडबैक अच्छा रखें, उनको उनके कस्टमर के एटीट्यूड्स को समझें, उनकी नीड्स को समझें कि वो अगर आपके प्रोडक्ट को अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे रहे तो आप कैसे उसको इन्हेंस करके, कैसे उसको डेवलप करके मार्केट में ला सकते हैं। उसके बाद रेगुलर सर्वे आप कर सकते हैं। आप शॉप्स पे जाके अपने जो एजेंट्स होते हैं उनको आप भेजें कि आप शॉप्स पे जाएं और उनसे जो सेलर्स हैं उनसे पूछें कि आपकी प्रोडक्ट की क्या पोजीशन है, क्या रैंकिंग है, क्या फीडबैक आ रहा है। आप उनके साथ एक टाइम स्पेंड करें, जो कस्टमर आ रहे हैं आप पर्सनली उनको ये चीज़ अगर दे रहे हैं तो आप उनसे पूछें भी कि आपको इस ये चीज़ इंट्रोड्यूस भी करवाएं और उनसे पूछे भी कि आपको इस चीज़ से क्या फ़ायदा मिलेगा या ये चीज़ आपको कितनी सेटिस्फाई करेगी। उसके बाद क्या है कि इग्नोरिंग कस्टमर कंप्लेंट्स। ये इस तरह हो रहा है कि आजकल में जैसे मीडिया पे आपकी कोई प्रोडक्ट है, अगर उस पर कस्टमर्स को कोई इश्यूज़ है, कोई कंप्लेन है तो आप उसको इग्नोर ना करें, आप उसको उसी वक्त ऑन द स्पॉट कैच करें और उनको सेटिस्फाई करें, उनको अच्छा रिस्पॉन्स दें, उनको रिप्लाई करें ताकि उनको पता हो कि आपको उनसे कंसर्न है, आप उनकी बात सुन रहे हैं और उनको अच्छा एक डेवलपिंग प्रोडक्ट दोबारा से देंगे। इससे क्या होता है, इससे कस्टमर का बिलीव भी बढ़ता है और वो इजी हो जाता है कि मुझे अगर कोई कंप्लेन होगी या कोई इशू होगा तो मैं दोबारा से रिकनेक्ट हो सकता हूँ या मैं अपनी जो भी मुझे कंप्लेन है उसको सॉल्व करवा सकता हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या है, offering what you can't deliver, और उस चीज़ को आप ऑफ़र ना करें जो आप डिलीवर नहीं कर सकते। यानी आपने एक जगह पे एडवर्टीज़मेंट की, आपकी एडवर्टीज़मेंट बहुत अच्छी चल गई और उसके बाद जब लोगों को उस चीज़ की ज़रूरत है, वो आपसे इम्प्रेस हो गए हैं, तो आप वहाँ पे वो चीज़ डिलीवर ही नहीं कर रहे। तो ठीक है, ये इस चीज़ से आपने अवॉइड करना है। आपने मार्केट में कोई भी चीज़ ला रहे हैं तो उसको पहले उसकी जो अवेलेबिलिटी है उसको यकीनी बनाना है। तो ये थे इसमें जो मुझे समझ आए, मैंने पॉइंट ऐड किया। आप उसके अलावा और भी पॉइंट ऐड कर सकते हैं कि आप फ्लेवर, जैसे आप उनको एडवाइस कर सकते हैं कि वो अपने फ्लेवर को इन्हेंस कर सकते हैं और उसके अलावा इसमें और ज़्यादा फ्लेवर ऐड कर सकते हैं, न्यू फ्लेवर ला सकते हैं कुछ, जैसे आजकल में लोगों को पसंद है वनीला ला सकते हैं या फिर और भी बहुत सारे फ्लेवर्स हैं जैसे वो ला सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा और भी आइडियाज़ जो आपके माइंड में आ रहे हैं, प्राइस में थोड़ी कमी कर सकते हैं, ठीक है, प्राइस उसकी अच्छी ला सकते हैं। बच्चों के लिए अपीलिंग कुछ उसमें मैसेज या कुछ ऐसा आइडिया रख सकते हैं कि बच्चों को अट्रैक्ट करे ये चीज़ें और वो बाय करे इसको, बच्चों के लिए अपीलिंग हो और पेरेंट्स के लिए रिलायबल हो कि ये अच्छी चीज़ है, वो अगर यूज़ करवा रहे हैं अपने बच्चों को तो उनको उनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं नज़र आ रहा, ठीक है। उसके अलावा और भी कोई इस तरह के पॉइंट्स अगर आपके माइंड में आ रहे हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। और फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं। मेरे ज़हन में ये पॉइंट थे, मैंने ऐड किए, आप खुद भी इसमें एडिशन करके इसको चेंज करके सबमिट करवाएं ताकि कॉपी पेस्ट का इशू ना आए और अच्छी assignment को आप रेडी करें। तो उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं। और प्लीज़ channel को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। और इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से इस फाइल को Download कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।